हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं संजीव स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल coin hub India में। दोस्तों जैसे आज आपने थंबनेल देखा होगा कि दो coin लगे हैं दोस्तों, एक फ्रंट लगा है आईएलओ और एक बैक साइड लगी है, ये भी आप देख लीजिए, पूरी वीडियो देख लेना कौन सा coin है दोस्तों, ठीक है। दोनों रेयर कैटेगरी के coin है, बिल्कुल रेयर कैटेगरी में पहुंच गए हैं और मार्केट में क्या चल रहा है इसमें ये सब मैं आपको बताने वाला हूँ। और दोस्तों जैसे कि मैं आपको अब हर वीडियो में एक मौका भी देता हूँ, कुछ मैं अपने कलेक्शन में से लूज़ करता हूँ आप लोगों के लिए, जो आप लोग भी अच्छा coin अपने कलेक्शन में रख पाएँ एक रेयर कैटेगरी का, ठीक है दोस्तों। और वो भी काफ़ी अच्छी कंडीशन में ही मैं कलेक्शन के लिए आपको दे रहा हूँ। तो दोस्तों ऐसे ही ये ए यू एन सी और बी यू एन सी के दोनों coin है, आप देख लेना, आपको चाहिए हो तो बिल्कुल ऑर्डर कर लेना। दोस्तों सौ सौ coin मैंने अपने लॉट में से निकाले हैं आप लोगों को देने के लिए, क्योंकि ये रेयर कैटेगरी में आ गए हैं, जो कि आपको पता है मैं रेयर को कैटेगरी में ही डील करता हूँ, बेचता भी हूँ, खरीदता भी हूँ, रेयर में ही करता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो ये दोनों दिखाने वाला हूँ आपको coin value के साथ और पूरा प्रूफ के साथ, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों आपको एक बात और बताना चाहूँगा, जो मेरी लास्ट वीडियो थी तमिल कॉन्फ्रेंस पे, तो वो साठ coin थे, साठ के साठ दोस्तों उसी दिन सोल्ड हो गए थे, तो प्लीज़ उसके लिए मैसेज मत कीजिए। तो दोस्तों कुछ हम भी होल्ड करते हैं तो उसमें से आप लोग मेरे से रिक्वेस्ट करते हैं, तो दोस्तों मैं उसमें से दे नहीं पाऊँगा, क्योंकि मैं भी फ्यूचर के लिए कुछ माल होल्ड रखता हूँ, ठीक है। तो ये भी चाहिए हो आपको, बिल्कुल जल्दी ऑर्डर कर लेना, बाद में आप ऑर्डर करते हैं तो मिस हो जाता है, पहले ये सोल्ड हो चुके होते हैं, ठीक है ना। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मैं आपको क्या-क्या बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो पहले दोस्तों I L O coin से शुरुआत कर रहे हैं। ये आप देख रहे हैं I L O coin है, ठीक है। इसका मेटल है कॉपर निकल और वेट है इसका दोस्तों नौ ग्राम, साइज़ है इसका तेईस एम एम, थिकनेस इसकी two point six M M, shape इसकी राउंड है, ठीक है। बम्बई, हैदराबाद और नोएडा मिंट में आई थी, जो कि दोस्तों इसमें नोएडा मिंट रेयर कैटेगरी में पहुंच गया है। पहले मैं आपको सब कुछ दिखा रहा हूँ, ये देख लीजिए आप एक बार। ये देखिए दोस्तों, मैं गवर्नमेंट साइट के उससे बताता हूँ आपको, पूरा गवर्नमेंट साइट का ही निकाल के दिखाता हूँ। ये आप देखिए गवर्नमेंट साइट पे नोएडा मिंट मैं एरो के माध्यम से भी दिखा रहा हूँ। तो ये आप देख रहे हैं रेयर कैटेगरी में आ गया है, दोनों ही रेयर कैटेगरी में पहुंच गए, दोनों को इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। पहले आप I L O को देख लीजिए, ठीक है। और ऊपर देखिए हैदराबाद मिंट स्केर्स में है अभी भी, तो ये रेयर में आ गया, इसीलिए मैं आपको अपने कलेक्शन में से ये coin दिखा रहा हूँ। ये देख लीजिए आप एक बार, ये देखिए दोस्तों, ठीक है, ये पूरा लॉट है, दो सौ coin का लॉट है दोस्तों। इसमें से बस मैं आपको सौ coin ही दूंगा, सौ मैं भी दोस्तों होल्ड रखूंगा, ठीक है। ये पूरी पन्नी एक ही थी, तो मैंने एक पन्नी खोली, उसमें पूरे दो सौ coin थे, दो सौ मैंने आपके आगे रख दिए। मगर दोस्तों इसमें सोल्ड के लिए जो है सब्सक्राइबर के लिए ओनली वो सिर्फ दोस्तों हंड्रेड coin है, ठीक है।
ये आप देख लीजिए, मैं आपको क्लियर करके वीडियो भी चला के दिखा रहा हूँ। अब ये मैं आपको दिखाता हूँ, इसमें एक साइड पे ये देखिए मार्केट में क्या चल रहा है। ठीक है दोस्तों, जैसे ही रेयर कैटेगरी में पहुँचा, एक ही दिन हुआ है तो एक डीलर ने ये पोस्ट डाली है, देखिए आप, ये देखिए दोस्तों, ठीक है, यूएनसी कंडीशन का रेयर कैटेगरी का coin है, ilo Noida mint. तो दोस्तों नौ सौ रुपये फ्री शिपिंग, ठीक है, नौ सौ रुपये के साथ ये coin दे रहे हैं, शिपिंग इंक्लूड है इसमें। तो नौ सौ रुपये दोस्तों आप समझ सकते हैं कितनी ज़्यादा वैल्यू हो गई है नोएडा मिंट की। ठीक है, मेरे से आप लेंगे बहुत ही दोस्तों, आज भी मैं आपको, मेरी पुरानी बाइंग है इसीलिए मैं आपको सस्ते में दे रहा हूँ, मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ता दोस्तों, मैं खुद दिल से चाहता हूँ कि आप लोग कलेक्शन करें, ठीक है, वो भी मेरे द्वारा करेंगे दोस्तों, मेरे को आप हमेशा याद रखेंगे जी मैंने उनसे लिया है और बहुत ही रीजनेबल प्राइस पे लिया है। ठीक है दोस्तों, मैं खुद दोस्तों दिल से चाहता हूँ कि आप मेरे थ्रू कलेक्शन करेंगे और आप हमेशा मेरे को याद रखेंगे। और दोस्तों आगे से आगे अपने लोगों को भी बताइए, मेरे चैनल पे आप लोगों को जोड़िए, क्योंकि दोस्तों मेरी तरफ से आपको हमेशा फ़ायदा ही होगा। ठीक है, क्योंकि मैं हमेशा न्यू इन्फॉर्मेशन जल्दी से जारी करता हूँ जो भी गवर्नमेंट साइट पे अपडेट होती है। अब ये किताब में भी आप देख लीजिए एक बार, किताब में क्या है इसका। ये देखिए दोस्तों, ये 2023 की साईनाथ जी की किताब है और इसमें देखिए दोस्तों, इसमें अभी भी स्केर्स कैटेगरी में दे रखा है, वैल्यू यूएनसी में दो सौ रुपये है दोस्तों। ठीक है, अभी ये अपडेट हुई है, अभी ये 2024 की जो किताब छपेगी उसमें रेयर कैटेगरी में इसको शामिल कर लिया जाएगा, क्योंकि अभी ये गवर्नमेंट पे रेयर कैटेगरी में दिखा रहा है। ठीक है, तो इसीलिए आपको बोलता हूँ मैं फटाफट कलेक्शन कर लीजिए, अगले साल आपको ही फ़ायदा होना है इसमें। ठीक है, मैं जो भी न्यू इन्फॉर्मेशन होती है आपको सबसे पहले अपने चैनल पे जारी कर देता हूँ दोस्तों, तो बिल्कुल अभी लाइक कर दीजिए आप, और मेरे चैनल पे पहली बार चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लेना, जो मैं कोई भी वीडियो डालूँ सबसे पहले आपको मिले। ठीक है दोस्तों, तो नेक्स्ट coin भी देख लीजिए अब आप। दोस्तों नेक्स्ट coin है lal bahadur shastri जी का। ठीक है दोस्तों, इसमें स्टेनलेस स्टील में भी आए थे और कॉपर निकल में भी आए थे। तो स्टेनलेस स्टील में तो दोस्तों नॉर्मल है, कॉपर निकल में दोस्तों ये एक रेयर कैटेगरी का coin है, तो क्योंकि ये सिर्फ सिंगल मिनट में आया था दोस्तों और आम जनरल सर्कुलेशन के लिए आया था ये भी coin, जो कि दोस्तों बहुत ही मुश्किल है कि आपको बी यू एन सी कंडीशन का ये coin मिल जाए, क्योंकि दोस्तों B U N C condition में इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा है। तो ये अभी जो मार्केट में चल रहा है इसका तीन सौ रुपये प्लस चल रहा है बी यू एन सी कंडीशन में। ठीक है, ये बात मेरे को आपको बतानी थी क्योंकि ये भी रेयर कैटेगरी में आ गया है, गवर्नमेंट साइट पे अपडेट हो गया है, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले इसका मेटल है कॉपर निकल, वेट है इसका नौ ग्राम, साइज है तेईस एम एम, थिकनेस इसकी दोस्तों one point eight M M है, शेप इसकी राउंड है। ठीक है, और ये कैलकाटा मिंट में 2004 की तरफ से इशू हुआ था, जिसमें कोई मिंट मार्क नहीं होता, वो कैलकाटा मिंट का है दोस्तों, ठीक है। कॉपर निकल वाला 9 ग्राम वेट की मैं बात कर रहा हूँ, स्टेनलेस स्टील की मैं बात नहीं कर रहा क्योंकि वो नॉर्मल coin है। जो भी दोस्तों ऐसे coin आए थे ये सिक्योरिटी एजिस में आए थे। अगर आपके पास रेडिट एजिस है उसको आप संभाल के रखें या मेरे से क्रॉस चेक करवा लें, मैं उसकी वैल्यू बता दूंगा आपको। तो ये आप देख रहे हैं हंड्रेड coin का लॉट है जो आप लोगों के लिए निकाला है मैंने, ठीक है दोस्तों। इसीलिए मैं वीडियो भी आपको चला के दिखाता हूँ। कंडीशन बिल्कुल आप देख लीजिए, गोल्डन टोन आ रही है इस पर, तो ये जैसे दोस्तों एकदम गोल्ड है इस पर, ठीक है ना, जैसे गोल्डन शाइन है पूरी दोस्तों। बी यू एन सी में इसी तरीके से हमारे कलेक्शन में रखे गए हैं और ये शुरू से ऐसे ही रखे हुए हैं। तो ये अब रेयर कैटेगरी में आ गया है, तभी मैंने अपने लॉट में से निकाला है कि आप लोगों को भी ये कलेक्शन में रखने चाहिए, ठीक है दोस्तों। दोनों हंड्रेड हंड्रेड coin के मैंने लॉट निकाले हैं आप लोगों के लिए, और आप पीस ज़्यादा बुक करेंगे तो दोस्तों मैं रीजनेबल प्राइस लगा लूँगा। मिनिमम पाँच coin आपको बुक करने पड़ेंगे दोस्तों, ठीक है। कोई भी आप लॉट में से लेंगे, पाँच coin मिनिमम है, ठीक है, इससे कम मैं नहीं दे पाऊँगा। पाँच coin आप ले सकते हैं और पाँच coin के ऊपर जाएंगे तो पैसे मैं बहुत ही ज़्यादा आपके लिए रीजनेबल उसमें लगा सकता हूँ, ठीक है। दस लेंगे, बीस लेंगे, पच्चीस लेंगे, तो उस इस हिसाब से दोस्तों मैं आपके लिए प्राइस भी उसमें कम कर लूँगा, ठीक है। तो मेरे को कोई ऐसी दिक्कत नहीं है दोस्तों, मैं आपके लिए कर सकता हूँ। अब बुक के रेफरेंस से भी आप इसको देख सकते हैं कि कॉपर निकल का है, 2004 में आया था, 9 ग्राम वेट में। साइज़ देख लीजिए आप तेईस एम एम है और शेप इसकी दोस्तों राउंड है, ठीक है। ये आप देखिए यू एन सी में हंड्रेड रुपीज़ है, इसमें स्केर्स कैटेगरी में है अभी भी। और ये अगले साल दोस्तों पूरी उम्मीद है कि रेयर कैटेगरी में इसको भी किताब में शामिल कर दिया जाएगा, क्योंकि गवर्नमेंट साइट पर तो अपडेट हो गई है, ठीक है, बस किताबों में चढ़ना बाकी है। और अगले साल दोस्तों ये और भी ज़्यादा महंगे हो चुके होंगे, ठीक है। इस कंडीशन में जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये आम जनरल सर्कुलेशन के लिए आया था और इस कंडीशन में मिलना दोस्तों इम्पॉसिबल है। मिल जाएंगे आपको, फिर मुंह मांगे रेट होंगे उनके, वही हैवी रेट जो मैंने आपको बताए हैं, तीन सौ प्लस ही है। और मेरे पास अभी भी ये रीजनेबल प्राइस पे आप ले सकते हैं, ठीक है। बस दोस्तों यही दो जानकारी देने के लिए आया था मैं आपको कि वीडियो बना के आपको सबको आगाह करना चाहिए, आपको बताना चाहिए कि ये भी रेयर कैटेगरी में आ गए हैं दोस्तों। ऐसी कुछ और भी coin आए हैं, वो भी मैं आपको लगातार वीडियो बता के बना के बता दूंगा, ठीक है। तो वीडियो पसंद आती हो आपको दोस्तों लाइक शेयर ज़रूर करिए। मैं थोड़ा सा आपको प्रेस करके बोल रहा हूँ, मेरी वीडियो को शेयर ज़रूर करिए दोस्तों, ठीक है। आगे से लोगों में फॉरवर्ड कीजिए, व्हाट्सअप ग्रुप पे होते हो आप और अपने सोशल मीडिया जितने भी आपकी वेबसाइट होती हैं सब पे दोस्तों शेयर कर दीजिए वीडियो, जो और लोगों को भी हेल्प हो सके, उनको भी वैल्यू पता लग सके, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। Okay bye, take care.